दोस्तों Deadpool And Wolverine India के अंदर मार्वल के अच्छे दिन ले आए, बॉक्स ऑफिस भी चमक उठा। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका, स्वागत है आपका दोस्तों Deadpool And Wolverine movie के डे वन के हमारे इंडिया बॉक्स ऑफिस के फाइनल प्रेडिक्शन के एपिसोड में। भाई किस तरीके के दोस्तों नंबर आ रहे हैं, आखिर इंडिया के अंदर से डेडपूल कितना दोस्तों कमा रही है? देखो भाई, इसके रिव्यूज़ ऑलमोस्ट हर जगह से बेहतरीन, ज़बरदस्त, लाजवाब आया है। यानी कि गाइस इस मूवी को जो हिंदी ऑडियंस है भाई वो तो पसंद करेगी, बाकी इंग्लिश वालों का तो पता नहीं, लेकिन यहाँ पे स्पीचलेस रेटिंग रिव्यूज़ दोस्तों आए हैं। इवन रोटन टोमेटोज में भी 85% कुछ चल रहा है, आईएमडीबी की रेटिंग भी 8 से ऊपर है, तो ठीक है। बाकी गाइज यहाँ पे अब यूएसए के अंदर कैसे रिव्यूज़ आ रहे हैं पता नहीं, ये मूवी आखिर कितना कमाएगी वहाँ नॉर्थ अमेरिका में मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन यहाँ इंडिया की हम लोग स्पेशली बात करेंगे। तो कीजिए लाइक सब्सक्राइब ताकि आपको इस तरीके के वीडियोस मिलते रहें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. देखो भाई 2024 में बहुत कम ही हॉलीवुड की मूवीज़ आई हैं और मार्वल की तो उससे भी कम। इससे पहले क्या मार्वल की कोई मूवी रिलीज़ हुई है 2024 में? अगर हुई है तो मुझे आप लोग बताना, क्योंकि मैं इतना फॉलो नहीं करता। और यहाँ पे जिस तरीके की गाइज ये मूवी ओपनिंग लेने वाली है इंडिया और यूएसए के अंदर, ये बहुत ही बड़ा गाइस कह सकते हैं कि कलेक्शन होगा। और कहीं ना कहीं मार्वल जो बिल्कुल ही सुस्त पड़ा था, ख़त्म पड़ा था, वो कह सकते हैं कि यहाँ से एक नई शुरुआत कर सकता है। तो गाइज़ यहाँ पे अगर हम लोग बात करें कि इस मूवी की एडवांस कितनी थी, तो गाइज़ एज आ यहाँ पे अगर हम लोग सेक्निक रिपोर्ट्स की मानते हैं तो इस मूवी की फाइनल एडवांस बुकिंग 12 करोड़ रुपए की थी। और इस एडवांस बुकिंग से देखा जाता है कि कोई भी मूवी ईजिली 25 करोड़ से तो ऊपर कलेक्शन कर लेता है, लेकिन ये कितना दोस्तों कर रही है अभी अगर हम लोग देखें तो इसके लिए हमें ऑक्यूपेंसी में ध्यान देना होगा। दोस्तों अगर हम लोग इसके इंग्लिश वर्जन की ऑक्यूपेंसी की देखें, इंग्लिश के थ्री डी वर्जन की, तो मॉर्निंग ये ऑक्यूपेंसी 28 थी, जो आफ्टरनून 25 रही और इवनिंग लगभग 32, मतलब ठीक ठाक। उम्मीदें थी कि आप पता 50% से ऊपर दोस्तों खेल चले, लेकिन कल शनिवार है, कल पता चलेगा क्या होगा। गाइज अगर हम लोग यहाँ इंग्लिश के I max three D वाले वर्जन की बात करते हैं, मॉर्निंग 63, आफ्टरनून 62 और इवनिंग लगभग 70। इवनिंग में मामला थोड़ा खींचा है दोस्तों। यहाँ अगर हम लोग हिंदी के थ्री डी वर्जन की बात करते हैं, मॉर्निंग 23 इंप्रेसिव। दोस्तों कौन कहता है कि भाई मार्वल की मूवीज़ को हिंदी ऑडियंस उतना नहीं मिलती, तो भाई साहब ये देखिए। और मैंने अपने रिव्यूज़ में दोस्तों इस मूवी के हिंदी डब की बहुत ही ज़्यादा दिल खोल के तारीफ़ की थी। संकेत म्हात्रे छा गए, रणवीर सिंह को सही हुआ, बिल्कुल ही गाइस कह सकते हैं कि भगा दिया गया। और कहीं ना कहीं यहाँ पे अब ये जो मूवी है हिंदी में काफ़ी अच्छा बिजनेस करेगी ऐसा लगता है, क्योंकि सुबह की ही ऑक्यूपेंसी 23% रही। हालांकि आफ्टरनून में दोस्तों ये ऑक्यूपेंसी थोड़ी सी गिरती है और 19% रहती है। हालांकि गाइस यहाँ पे इवनिंग शोज़ की ऑक्यूपेंसी एक बार फिर से तेईस परसेंट से ऊपर दोस्तों देखने को मिलती है, जो कि मेरे हिसाब से एक ठीक ठाक दोस्तों ये ऑक्यूपेंसी है। अगर गाइज यहाँ पे हम लोग इंग्लिश के four D X three D version की बात करते हैं तो ये मॉर्निंग में लगभग चौंसठ परसेंट रहता है, आफ्टरनून दोस्तों ये लगभग सिक्सटी टू हो जाता है और इवनिंग में मामला सेवेंटी एट परसेंट दोस्तों देखने को मिलता है। गाइज अगर हम लोग हिंदी के four D X three D version की बात करें, देखो भाई एक बार फिर से कहूँगा, अगर आप लोग एक ज़बरदस्त एंटरटेनर एंटरटेनमेंट से भरा हुआ गाइस मूवी देखना चाहते हो तो इस मूवी को आप लोग जाके ज़रूर देखें और थ्री डी में और या फिर फोर डी एक्स में देखोगे तो और मज़ा आएगा। तो गाइस ये जो मूवी है, ये जो मॉर्निंग शोज़ हैं ये लगभग सिक्सटी सेवन परसेंट तक गाइस भरा रहता है, आफ्टरनून लगभग एटी और इवनिंग लगभग फिफ्टी एट, यानी कि गाइस इसके फोर डी एक्स जो हिंदी वर्जन है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंजॉय किए जा रहे हैं। मैं तो सोच रहा हूँ कि गाइस एक बार फिर से इस मूवी को फोर डी एक्स में देखा जाए। हालांकि अगर हम लोग अभी संडे या फिर शनिवार के प्लान बनाएंगे तो भाई साहब छः सौ सात सौ रुपये जेब से जाएंगे <laughs> तो मंडे को देखेंगे। आपको भी आइडिया दूंगा, मंडे को देखो या फिर ट्यूसडे को, लेकिन सुबह सुबह वाला शो। अगर आप आफ्टरनून या इवनिंग के देखोगे तो वही रेट पड़ेगा। कोई बात नहीं गाइज, यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं आ, कि कैसे दोस्तों ये जो मूवी है किस तरीके के कलेक्शन दोस्तों कर रही है, मतलब क्या आता हुआ दिखाई दे रहा है, तो गाइज ये मूवी बिगेस्ट ओपनर मूवी कहलाएगी इस साल की हॉलीवुड की मूवी। और ये जो मूवी है मुझे लगता है कि भाई कहीं ना कहीं पच्चीस करोड़ से गाइस प्लस कमाई करने वाली है। लेकिन फिर भी दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कि कितना, तो हिंदी वर्जन बहुत ही आराम से डेफिनेटली दोस्तों सात से आठ करोड़ कुछ दे रहा है, तो आठ करोड़ हिंदी। इंग्लिश की बात करते हैं तो सभी लैंग्वेज, माफ़ करना, सभी वर्जन मिला के इंग्लिश वर्जन भी दोस्तों कुछ चौदह करोड़ रुपए दे सकता है। बाकी दोस्तों तमिल, तेलुगु, मलयालम इन वर्जन से भी ठीक कमाई होगी। तेलुगु से ज़्यादा तमिल दोस्तों देता हुआ दिखाई दे सकता है, मे बी शायद दो या तीन करोड़। बाकी अगर हम लोग तेलुगु की बात करें तो ये मूवी कुछ तीन करोड़ यहाँ से भी दे सकता है, यानी कि गाइस कुछ अट्ठाईस करोड़ रुपए, जहाँ अट्ठाईस करोड़ रुपए नेट मुझे इस वक्त फिलहाल तो लग रहा है। हालांकि ये सही भी हो सकता है, हमारा प्रेडिक्शन गलत भी, लेकिन इस वक्त के हिसाब से दोस्तों इतना कलेक्शन किसी हॉलीवुड की मूवीज़ का तो मुझे देखने को नहीं मिला। तो Deadpool And Wolverine मूवी दोस्तों ज़बरदस्त तरीके की कमाई कर रही है। अब यहाँ पे कुछ लोग बोलेंगे कि ठीक है इंडिया के अंदर इसने इतना कुछ कलेक्शन किया, लेकिन ज़रा ये बताइए कि अगर हम लोग यूएसए की बात करते हैं, डोमेस्टिक जो गाइस कलेक्शन है इसका कितना हो सकता है, तो भाई साहब देखो इस मूवी का अगर हम लोग बजट की बात करते हैं तो कुछ दो सौ ढाई सौ million US dollar, around to around दो हज़ार से ढाई हज़ार करोड़ रुपए को में ये इस मूवी को बनाया गया है। तो ऐसे में गाइस इस मूवी का जो ओपनिंग है फर्स्ट डे वर्ल्ड वाइड ये हज़ार करोड़ रुपए की लगनी चाहिए। लेकिन अगर मैं दोस्तों अप, अपना खुद का गाइस एक्सपीरियंस से बताऊं कि ये मूवी कितना कर सकती है, जिस तरीके का क्रेज़ है, तो मे बी शायद हो सकता है कि दोस्तों ये मूवी पचास मिलियन फिफ्टी मिलियन यूएस डॉलर की ओपनिंग ले सकती है।
50 मिलियन यूएस डॉलर, जो कि मे बी शायद मेरे ख्याल से 400 करोड़ रुपए तो होता होगा डोमेस्टिक। बाकी तो और भी कई जगह रिलीज़ हुआ है, इंडिया के नंबर वंबर मिला के मे बी शायद 700-800 करोड़ ये फर्स्ट डे कर सकती है। कुछ लोग बोलेंगे भाई क्या बोल रहा है, 700-800 करोड़ तो यहाँ पे हिंदी मूवी लाइफ टाइम में भी नहीं करती या फिर इंडिया की मूवी। लेकिन फिर भी दोस्तों ये हॉलीवुड की मूवी है, इंटरनेशनली देखा जाता है, तो कहीं ना कहीं मेरा ये कुछ लगता है कि ऐसा होगा। बाकी तो देखते हैं कि क्या होता है। आपका क्या कहना है गाइस इस बारे में बताना ज़रूर। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।